नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका Study for Public Service Commission में देखिए DGHS यानि के Direct Rate Journal of Health Service के द्वारा कुछ टाइम पहले नोटिफिकेशन निकाला गया था ग्रूप A, B और C का नोटिफिकेशन निकाला गया था टोटल 487 पदों पर ये भरती का नोटिफिकेशन निकाला गया था DGHS के द्वारा और नमंबर में इसके ओनलाइन फॉर्म फिल हुए थे अभी दिसंबर में ही इसका एक्जाम कंड़क्ट करवाया गया था 16, 17 और 18 दिसंबर को सारी पोस्ट जितने भी कटेकरी निकाली गई थी उन सभी का एक्जाम कंड़क्ट करवाया था 16, 17 और 18 दिसंबर को और 20 दिसंबर को इसकी आंसर की भी रिलीज कर दी गई थी तो तब से बच्चे पूछ रहे थी कि सर इसका रिजल्ट कब तक आ सकता है तो फाइनली DGHS के द्वारा आप सभी का इंतजार खतम कर दिया गया है और इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको step by step आप कैसे अपना result चेक कर सकते हैं या फिर मेरे telegram पर भी आप जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको direct link मिल जाएगा वहाँ से आप अपना result चेक का सकते हैं तो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी टैप कर लीजिए गा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे हैं तो चलिए मैं बता दिता हूँ आपको कैसे अपना रेजल्ट देखना है सबसे पहले आप इस पर टाइप करेंगे डी जी एच एस करके टाइफ करके अप एंटर मारेंगे जैसे ही तो यह ऐफिषिल वैब साइट इनकी खुल जाएगी और सेकर्ण यहाँ पर आपको क्लिक करना है यह भी रिजल्ट क्लिक करेंगे तो इनकी के टाइगरीज के एक्जाम लिये गये थे या कितनी category के notification निकाला गया था टोटल 487 post पर यह देख लीजीगा यहां पर technician, health, library, physiotherapist, instructor, junior, pressing, boiler और यह देख लीजीगा जूनियर, junior, यह देख लीजीगा, cane worker, radiographer, staff, car, driver, यह देख लीजीगा, सभी परकार की यहां पर category दी गई है और जैसे यहां पर click to view result करेंगे तो यहा download करके आप अपना result चेक कर सकते हैं तो इस type से आप अपना result देख सकते हैं बड़ी असानी से और ऐसी महत्कून जानकर यहां समय पर पाने के लिए आप channel को subscribe कर लीजीगा इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद